RBSE Hindi ज्ञान के इस भाग में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज हम हिंदी साहित्य कक्षा 11 के अंतर्गत लेखक harishankar-parsai कृत टॉर्च बेचने वाले के प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। देखिए प्रश्न एक, लेखक ने टॉर्च बेचने वाली कंपनी का नाम सूरज छाप ही क्यों रखा? लेखक ने सूर्य और टॉर्च की समानता के आधार पर ही अपनी कंपनी का नाम सूरज छाप रखा। जिस प्रकार सूर्य अंधकार को दूर कर देता है, उसी प्रकार टॉर्च भी प्रकाश उत्पन्न करती हुई अंधकार को दूर भगाती है। इसी आधार पर वह लोगों से कहता है कि हमारी सूरज छाप टॉर्च में वह प्रकाश है जो अंधकार को दूर भगा देता है। इसी वक्त सूरज छाप टॉर्च खरीदो और अंधकार को दूर भगाओ। प्रश्न दो, पाँच साल बाद दोनों दोस्तों की मुलाकात किन किन परिस्थितियों में और कहाँ होती है? दोनों मित्र धन कमाने की बात को लेकर पाँच साल बाद एक नियत स्थान पर मिलने का वचन देकर अलग अलग मार्गों की ओर निकल जाते हैं। पाँच साल के पश्चात उनमें से एक मित्र अपने उस मित्र को उस नियत स्थान पर आकर खोजता है, परंतु वह उसे वहाँ नहीं मिलता। एक स्थान पर बड़े से पंडाल में जहाँ लोगों की भीड़ जमा थी तथा बड़े बड़े लाउड स्पीकर लगे हुए थे, वक्ता की ध्वनि को स्त्री पुरुष बड़े ध्यानपूर्वक सुन रहे थे। वह संत रूपी वक्ता बड़ा अच्छा प्रवचन दे रहे थे, जिसे सुनकर यह टॉर्च बेचने वाला हंस रहा था। जब वक्ता मंच से उतरकर अपनी कार में बैठने लगे तो उन्होंने अपने मित्र को पहचान लिया और उसे कार में बिठाकर अपने साथ ले गया। इस प्रकार दोनों मित्रों की मुलाकात हुई। प्रश्न तीन, पहला दोस्त मंच पर किस रूप में था और वह किस अंधेरे को दूर करने के लिए टॉर्च बेच रहा था? पहला मित्र मैदान में बने हुए मंच पर किसी संत महात्मा के रूप में था। वह हृष्ट-पुष्ट था, उसके रेशमी वस्त्र धारण कर रखे थे, उसकी लंबी दाढ़ी थी और पीठ पर लंबे केश लहरा रहे थे। जिस प्रकार टॉर्च बेचने वाला अपनी टॉर्च के प्रकाश से अंधकार को दूर करने की बात कहता है, उसी प्रकार वह पहला दोस्त सांसारिक अंधकार को दूर करने के लिए ईश्वरीय ज्योति को जगाने की बात कहता है। प्रश्न चार, भव्य पुरुष ने कहा जहाँ अंधकार है वहीं प्रकाश है, इसका क्या तात्पर्य है? भव्य पुरुष के इस कथन का तात्पर्य यह है कि मनुष्य सांसारिक विषय वासनाओं रूपी अंधकार में डूब गया है। इसी कारण उसका हृदय भी अंधकार से युक्त हो गया है। इस देह में व्याप्त ईश्वरीय ज्योति की ओर उसका ध्यान नहीं है। उसे अपनी आत्मा रूपी प्रकाश को जगाने की आवश्यकता है ताकि उसके सभी कष्टों का निवारण हो सके। प्रश्न पाँच, भीतर के अंधेरे की टॉर्च बेचने और सूरज छाप टॉर्च बेचने के धंधे में क्या फ़र्क है? पाठ के आधार पर बताइए। इन दोनों में अंतर निम्नानुसार है। पहला, भीतर के अंधेरे की टॉर्च को बेचने वाला कहता है कि भीतर का अंधकार ईश्वरीय साधना द्वारा दूर किया जा सकता है। इसके विपरीत सूरज छाप टॉर्च बेचने वाला बाह्य अंधकार को उसकी सूरज छाप टॉर्च द्वारा दूर किया जा सकता है। दूसरा, भीतर के अंधेरे की टॉर्च बेचने वाला कहता है कि यदि भीतर अंधकार हो तो मनुष्य का मन भयभीत रहता है और सूरज छाप टॉर्च बेचने वाला कहता है कि यदि बाहर अंधकार हो तो मनुष्य का पैर सांप पर टिक सकता है, उसके कांटे चुभ सकते हैं और शरीर को भारी हानि हो सकती है। इस प्रकार आध्यात्मिक टॉर्च बेचने वाला संत और बाह्य टॉर्च बेचने वाला फेरी वाला कहलाता है। प्रश्न छः, सवाल के पांव जमीन में गहरे गड़े हैं, यह उखड़ेगा नहीं। इस कथन में मनुष्य की किस प्रवृत्ति की ओर संकेत किया गया है और क्यों? इस कथन का आशय यह है कि मनुष्य के मन में धन कमाने की लालसा सदैव व्याप्त रहती है और वह धन को प्राप्त करने के लिए अनेक प्रकार के सोच विचार करता है। धन को कैसे प्राप्त किया जा सकता है, यह प्रश्न कोई सीधा सरल प्रश्न नहीं है। यदि यह सीधा सरल प्रश्न होता तो इसका उत्तर निश्चित रूप से सभी के पास होता, किंतु ऐसा नहीं है। इसी कारण मनुष्य इस प्रश्न का उत्तर खोजने में लगा रहता है और पैसा कमाने के लिए कोई ना कोई यत्न अवश्य करता है। प्रश्न सात, व्यंग्य विधा में भाषा सबसे धारदार है।
परसाई जी की रचना को आधार बनाकर इस कथन के पक्ष में विचार प्रकट कीजिए। हिंदी साहित्य में व्यंग्य को विधा के रूप में प्रतिष्ठित करने में परसाई जी ने अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। व्यंग्य विधा हिंदी की अन्य गद्य विधाओं में एक अलग विधा है। जिस प्रकार तलवार की धार चुभन व पीड़ा देती है, उसी प्रकार यह व्यंग्य विधा शब्दों के प्रभाव द्वारा पाठक के मानस पर गहरी चोट करती है। कहानी के अनुसार लेखक का मित्र पहले सूरज छाप टॉर्च बेचता था, परंतु अब अधिकाधिक धन कमाने की लालसा में वह सात्विक वचन कहने लगा, जिसमें टॉर्च बेचने के समान मेहनत नहीं करनी पड़ती और आमदनी भी अधिक होती है। लेखक द्वारा प्रवचनकर्ता के ढोंग पर व्यंग्य करते हुए कहा गया है कि तुम शायद संन्यास ले रहे हो, जिसकी आत्मा में प्रकाश फैल जाता है वह इसी तरह हरामखोरी पर उतर आता है। किससे दीक्षा ले आए। इस माध्यम से लेखक ने स्पष्ट किया है कि लोग विरक्ति के भाव से संन्यास नहीं लेते, इस कारण वे वास्तविक संन्यासी न होकर ढोंगी हैं। प्रश्न आठ, आशय स्पष्ट कीजिए। क भाग, क्या पैसा कमाने के लिए मनुष्य कुछ भी कर सकता है? पैसा कमाने के लिए कुछ भी कर जाना व्यक्ति की बुद्धि, परिस्थितियों और उसके वैचारिक स्वभाव पर निर्भर करता है। कुछ व्यक्ति कठिन से कठिन परिस्थिति आने पर भी धन के लोभ के आगे नहीं झुकते और कुछ लोग अपनी स्वार्थ पूर्ति, धन लोलुपता को महत्व देते हुए धन के समक्ष दंडवत हो जाते हैं। अधिकतर लोग केवल और केवल धन को महत्व देते हैं। ख, प्रकाश बाहर नहीं है, उसे अंतर में खोजो, अंतर में बुझी उस ज्योति को जगाओ। इस कथन के माध्यम से लौकिक संत महात्माओं द्वारा की जाने वाली ढोंग की प्रवृत्ति को चित्रित किया गया है। वे स्वयं तो अनेक प्रकार की दुष्वृत्तियों में डूबे रहते हैं और लोगों से इस प्रकार की बात कहते हैं कि तुम्हारी आत्मा ज्योतिहीन हो गई है, उस आत्मा को ईश्वर की भक्ति से जगाओ, अर्थात ईश्वर का नाम स्मरण करो। ग, धंधा वही करूँगा यानी टॉर्च बेचूंगा, बस कंपनी बदल रहा हूँ।
इस कथन के माध्यम से सूरज छाप टॉर्च बेचने वाला यह कहता है कि मैं अब सूरज छाप टॉर्च ना बेचकर आध्यात्मिक छाप टॉर्च बेचूंगा, अर्थात ईश्वर के नाम से धार्मिक प्रवचनों का सहारा लेकर धन कमाऊंगा। प्रश्न नौ, उस व्यक्ति ने सूरज छाप टॉर्च की पेटी को नदी में क्यों फेंक दिया? क्या आप भी वही करते? सूरज छाप टॉर्च बेचने वाला अपनी टॉर्च की पेटी को नदी में इसलिए बहा देता है क्योंकि जब वह पाँच वर्ष के अंतराल के पश्चात अपने मित्र से मिलता है जो किसी साधु का वेश धारण कर चुका है तथा आध्यात्मिक प्रवचन देते हुए अत्यधिक धनार्जन कर रहा है, उसकी दाढ़ी और केश बड़े हुए हैं तथा ऐशो आराम से जीवन व्यतीत करता है। इसी आधार पर टॉर्च बेचने वाला कहता है कि अब वह भी इस प्रकार आध्यात्मिक टॉर्च बेचेगा तथा अपनी टॉर्च की पेटी को नदी में बहा देता है। यदि उस सूरज छाप टॉर्च बेचने वाले के स्थान पर हम होते तो हम इस प्रकार का आचरण नहीं करते, क्योंकि दूसरों को ठगकर अथवा अपनी स्वार्थ पूर्ति को महत्व देते हुए यदि हम भी इस प्रकार का कार्य करें तो हम में और ढोंगी व्यक्तियों में क्या अंतर रह जाएगा। प्रत्येक कार्य अपने आप में बड़ा होता है, कोई भी कार्य छोटा नहीं होता। अतः हमें ऐसा आचरण कदापि नहीं करना चाहिए। प्रश्न दस, टॉर्च बेचने वाले किस प्रकार की स्किल का प्रयोग करते हैं? क्या इसका स्किल इंडिया प्रोग्राम से कोई संबंध है? टॉर्च बेचने वाले लोगों की ज़रूरत को देखकर अथवा अपनी टॉर्च की उपयोगिता या महत्व को बताकर अपनी वाक चातुरी का सहारा लेते हुए टॉर्च बेचने का कार्य करते हैं। उनकी बातें इस प्रकार होती हैं कि सुनने वाले को सम्मोहित कर लेती हैं। स्किल इंडिया प्रोग्राम हमारे माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा शुरू किया गया है, जिसका उद्देश्य युवाओं को कौशल विकास के अवसर प्रदान करना है। इसमें भाषा, उम्र व ज़रूरत के हिसाब से योजनाएं प्रारंभ की गई हैं, जिसके अंतर्गत भाषा, बातचीत के तरीकों का कौशल भी प्रदान किया जाता है। इस प्रकार यह कहा जा सकता है कि टॉर्च बेचने का कार्य भी इस स्किल इंडिया प्रोग्राम के तहत है। ऐसा प्रत्येक कार्य जिसमें भाषा पर अधिकार तथा बातचीत करने के तरीके शामिल होते हैं, वे स्किल इंडिया प्रोग्राम के तहत आते हैं। आशा करता हूं कि आपको ये प्रश्न भली भांति समझ में आए होंगे। अतः चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।